जी हाँ दोस्तों, हमारे बिहार के आन बान शान पत्रकार मनीष कश्यप को लेकर इस वक्त बहुत बड़ी खुशखबरी निकलकर सामने आ रही है। तमिलनाडु सरकार ने कुछ ही दिन पहले पत्रकार मनीष कश्यप के ऊपर से एनएसए एक्ट हटा दिया था, जिसके बाद उनकी जमानत की अर्जी को उनके भाई द्वारा मद्रास कोर्ट में दाखिल की गई थी और उसके बाद उनकी अर्जी को स्वीकृत कर ली गई थी। और खबर यह बताई जा रही है कि मनीष कश्यप अब जेल से रिहा हो चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, यह हंड्रेड परसेंट सही न्यूज़ है, मनीष कश्यप को जेल से रिहा कर दिया गया है। खबरों के मुताबिक मनीष कश्यप की गिरफ्तारी के बाद उन पर तमिलनाडु सरकार ने एनएसए एक्ट लगा दिया था, जिसकी वजह से मनीष कश्यप को जमानत मिलने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही थी। क्योंकि आपको भी पता होगा, एनएसए एक्ट एक बहुत बड़ा एक्ट होता है। यदि किसी व्यक्ति पर लग जाए तो उस व्यक्ति को 12 से 14 महीने तक बिना जमानत के और बिना किसी परमिशन के जेल में रखा जा सकता है। और यही वजह थी कि मनीष कश्यप को इतने दिनों से जेल से रिहा नहीं किया जा रहा था। लेकिन अब तमिलनाडु सरकार ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से इस बात को शेयर करते हुए कहा है कि मनीष कश्यप पर एनएसए एक्ट नहीं लगा है और उसके बाद उनकी जमानत अर्जी को कोर्ट के द्वारा स्वीकृत कर ली गई और फाइनली मनीष कश्यप को जेल से रिहा कर दिया गया है। जेल से रिहा होने के बाद मनीष कश्यप सीधे पटना के लिए रवाना हो चुके हैं। पटना पहुँचते हैं उनको देखने के लिए इतनी लोगों की भीड़ उमड़ गई कि कुछ कहा नहीं जा सकता। उनके फैंस उनके साथ फ़ोटो लेने के लिए पूरे तरीके से पागल हो गए हैं। स्क्रीन पर आप लोग वीडियो क्लिप में देख भी सकते हैं। तो मैं दोस्तों आपको लोगों को बता देना चाहता हूं कि इस तरह की खबरें यूट्यूब पर काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से वायरल हो रही है कि मनीष कश्यप आज रिहा हो गए तो कभी कल रिहा हो गए। इस खबर में कितनी सच्चाई है मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, मनीष कश्यप फ़िलहाल जेल में ही बंद है, उनको तमिलनाडु जेल में ही बंद किया गया है। वे अभी जेल से रिहा नहीं हुए हैं। कुछ लोग व्यूज़ बटोरने के चक्कर में मनीष कश्यप को जेल से रिहा कर देते हैं। इस पर एक्शन लेते हुए मनीष कश्यप के छोटे भाई कह रहे हैं कि आप लोग ऐसा मत कीजिए, नहीं तो आप लोगों पर लीगल एक्शन हो सकता है, आप लोगों पर एफआईआर भी दर्ज हो सकता है। मतलब कि मनीष कश्यप के ऊपर जितने भी फर्जी वीडियो बनाने वाले हैं उन पर कानूनी तौर पर कार्रवाई भी की जा सकती है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं, इस खबर की सही जानकारी यही है कि मनीष कश्यप को जेल से अभी तक रिहा नहीं किया गया है, वो अभी भी जेल में ही बंद है। हालांकि इसकी प्रक्रिया चल रही है, लेकिन मनीष कश्यप पर एक राहत की बात यह है कि उन पर एनएसए एक्ट नहीं लगा है, वह हट चुका है और बहुत जल्द ही मनीष कश्यप को जमानत मिलने की संभावना है। उनका मामला अभी तमिलनाडु कोर्ट में चल रहा है। वैसे दोस्तों मनीष कश्यप के लिए आप लोग क्या कुछ कहना चाहेंगे, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा। यदि मनीष कश्यप को आप लोग भी दिल से पसंद करते हैं तो भर भर के कमेंट इस वीडियो के नीचे कीजिए, ताकि सभी लोगों को पता चल सके कि मनीष कश्यप को चाहने वाले कितने हैं। हमारे बिहार के शान, बिहार के लाल मनीष कश्यप जल्द से जल्द रिहा हो। यदि वीडियो की जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास शेयर जरूर कीजिएगा। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कीजिएगा।